Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. प्रभु जी का धन्यवाद हो आज के इस पवित्र और उत्तम दिन के लिए जो हमारे जीवन में प्रभु ने इसलिए जोड़ा कि हम खुदा की महिमा और इबादत कर सकें। आइए इससे पहले कि वचन में कलाम में हम जाएँ, दुआ करते हैं। खुदावंद प्रभु, हम आपके पावन चरणों में आते हैं, सुंदर सुबह के लिए धन्यवादी हैं। खुदा आपने हमें प्रभु रात्रि भर संभाला और प्रभु इस नए दिन में लेकर आए। हम धन्यवादी हैं मेरे प्रभु। आपका वचन कहता है मेरे पिता, परमेश्वर की सामर्थ खुदा प्रभु जी हमारी निर्बलताओं में सिद्ध होती है। जहाँ जहाँ हम आज कमज़ोर हैं, आपकी सामर्थ हमारी निर्बलताओं में सिद्ध हो जाए, हम ये दुआ करते हैं खुदा। बोलने वाला मैं ना ठहरूं खुदा, आप ठहरें खुदा। आपके पास वचन है, आपका वचन है, आपके पास सामर्थ है। I am nothing without you O Lord. I surrender and humble myself Lord before you. Please use me Lord as you want to and bless your people O God. Whoever uh, will listen this sermon, O God, let him be delivered and let him be freed from every bondage, O God, and talk to him, O God, talk to your people, O God. Especially pray, मैं धन्यवादी हूँ खुदा कि प्रभु आपने मुझे अपनी सेवा के लिए चुना है। ये मेरी योग्यताओं के कारण नहीं, आपके अनुग्रह से हुआ है खुदा। और मैं विश्वास करता हूँ आपका वही अनुग्रह जिसने मुझे चुन लिया खुदा, आपके उसी अनुग्रह से आप प्रभु मुझे इस्तेमाल भी करेंगे और जितने सुनने वाले हैं और एक का जीवन आज़ाद होगा, आशीषित होगा। मैं धन्यवाद देता हूँ प्रभु यीशु मसीह जी के महान नाम में हम इस दुआ को मांग लेते हैं, आमीन। रूबा रउदा राबा शंदेरी बिदिया दरा मुना खला बोरा बा शंदेरी मिन किरी बिद्रिया अंदर मन कर बड़ रू शद्रिया दर मन किरी बड़ रबे रेबे न बुरा हला बराहा शद्रिया अंदर मन कर बड़ रूदना अंदर मन कर बड़ रबा। Hallelujah, thank you Jesus. प्रभु का वचन कहता है, हालेलुया, नीति वचन उसका तेईसवां अध्याय, थैंक यू जीसस, और उसका चौथा पद कहता है, labour not to be rich, cease from your own wisdom. धनी होने के लिए परिश्रम ना करना, अपनी समझ का भरोसा छोड़ना। धनी होने के लिए परिश्रम ना करना। प्रभु का वचन धनी होने से मना नहीं करता, लेकिन ये ज़रूर कहता है कि धनी होने के लिए परिश्रम ना करना। तो इसका क्या मतलब है? क्या हम बिना परिश्रम के आशीषित हो सकते हैं? क्या बिना परिश्रम के परमेश्वर के लोग आशीषित हो सकते हैं? वचन इस बारे में क्या कहता है? बिब्लिकल हिस्ट्री इस बारे में क्या कहती है? इस बारे में हम अ, अगर डिटेल में हम देखें तो हमें परमेश्वर के वचन में मिलेगा कैसे कैसे परमेश्वर ने उन लोगों को चुना और जिन्हें परमेश्वर ने धन की आशीष दी तो वो कैसे धनी हुए। इससे पहले कि हम उदाहरण में जाएँ, प्रभु का वचन कहता है संतोष सहित भक्ति बड़ी कमाई है। जब हम धनी होने के लिए परिश्रम करने लग जाते हैं, हम धनी होने के लिए पैशनेट होने लग जाते हैं, हमको लगता है हम अपने आप को बेहतर से बेहतर करते जाएँ, अपनी अम, अपने गट्स को, अपनी क्वालिटीज़ को, अपने स्किल्स को, अपनी मार्केटिंग को, अपनी पॉलिसीज़ को। धनी होने के लिए जितना कुछ हम लेबर करते हैं, परिश्रम करते हैं, प्रभु का वचन कहता है कि तुम वो मत करना। क्यों नहीं करना? क्योंकि प्रभु के वचन में साफ लिखा हुआ है कैसे परमेश्वर ने जब अब्राहम जी को बुलाया, अब्राम अब्राम जब अपने घर से निकले तो कुछ उनके पास विशेष नहीं था, लेकिन परमेश्वर ने उनको बहुत धन दिया। याकूब जब अपने घर से निकला तो कुछ भी नहीं था, लेकिन जब याकूब लौट कर आता है तो वो बहुत भरा पूरा आता है, बहुत धना धनाढ्य होकर आता है। और हम देखते हैं कि कैसे याकूब ने परिश्रम तो किया है ना, लेकिन परमेश्वर का अनुग्रह उसके जीवन पर था। इस कारण से उ- उनकी भेड़ बकरियों को हम जब आप पढ़ते हैं उत्पत्ति में, तो हम वहाँ देख पाते हैं कि कैसे परमेश्वर का अनुग्रह उस दास को मिल रहा था। इस कारण से वो धनाढ्य हो गया लाबान के घर में भी, परदेश में भी वो लाबान के घर में धनाढ्य हो पाया। जबकि लाबान नहीं चाहता था कि कभी भी वो इस स्थिति में पहुँचे, लेकिन खुदा का अनुग्रह उसके ऊपर था। प्रभु का वचन ये भी कहता है कि मैं तुम्हें गुप्त में गड़ा हुआ धन दूँगा। और आज वर्तमान स्थिति यह है प्रियो कि अ, मेरे पास इतने फ़ोन कॉल्स आते हैं कि ब- लोगों की दो लाख ढाई lakh salary per month salary जिनकी थी, उनको कंपनी ने जॉब से निकाल दिया। आज पूरे विश्व में, विश्व की हालत बहुत ख़राब है, जहाँ पर आपको सैलरी नहीं दे पाने के कारण से आपको अ, नौकरी से निकाल दिया जा रहा है, क्योंकि उनके पास सैलरी नहीं है और पूरे विश्व की यही स्थिति है। तो अब आप बताइए, ऐसी स्थिति में कलीसिया का क्या होगा? <laughs> कुछ लोग बड़े टेंशन में हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ, कलीसिया को कभी भी किसी भी परिस्थिति से चिंतित होने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आपका और मेरा परमेश्वर वही खुदा है जो इज़राइलियों को जब मिस्र से निकाल रहा था तो मिस्रियों के जितने गहने थे, उत्तम उत्तम गहने थे, उत्तम उत्तम सोना था, उनका जो अ, उनकी जो संपत्ति थी, इज़राइलियों को उन्होंने बेगार में यूँ ही फ्री में दे दी। और इज़राइली जब निकले तो लूट कर निकले। और मैं पूरी तरह से विश्वास करता हूँ कि हमें परमेश्वर ने कठिन परिश्रम नहीं दिया मेरे खुद प्रियो। हमारा खुदा ऐसा नहीं है कि हमें कठिन परिश्रम देगा।
मिस्र में इजरायली कठिन परिश्रम करते थे, ईंट गारे के बीच में रहते थे और दो वक्त की रोटी बड़ी मेहनत करके खा पाते थे। परमेश्वर ने आशीष दी कि मैं तुम्हें ऐसे देश में ले जाऊँगा जहाँ पर दूध और मधु की धाराएँ बह रही हैं। वाह! जहाँ पर दूध इतना बहता है, वहाँ पर मधु इतना बहता है और दोनों ही जो होते हैं वो बहुत ए, अच्छे प्राइस में बिकते हैं। <laughs> परमेश्वर ने उनको ऐसे देश में लेकर गए, आप सोच सकते हैं। हम जानते हैं हमारे यहाँ पर भारत में जो मधुमक्खियाँ हैं वो पेड़ों पर अधिकतर हम देखते हैं, पेड़ों पर, ऊँची इमारतों पर, बड़े-बड़े खंभों पर छत्ते बनाती हैं और वहाँ पर शहद होता है और उनको तोड़ना बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन आप, मैं आपको सच बताना चाहता हूँ, इज़राइल में स्थिति ऐसी नहीं है। इज़राइल में मधुमक्खी को जगह नहीं मिलती तो वो लोथ में, डेड बॉडी में भी वो छत्ता बना लेती है। आप सोच सकते हो कि मधुमक्खी को इतनी जगह नहीं मिल रही है कि वो कहीं और छत्ता बनाए। जब आप शिमशोन के बारे में पढ़ते हो तो शिमशोन जाता है, शेर को मार देता है। शेर जब मरा हुआ होता है, कुछ दिन बाद लौटता है तो शिमशोन शेर की लोथ में से मधु को खाता है। तो आप सोच सकते हैं वहाँ पर मधुमक्खियाँ एक डेड बॉडी में भी अपना छत्ता बना लेती हैं कि वहाँ पर अपना शहद इकट्ठा करें। कितनी अबंडेंस थी वहाँ पर हनी की, शहद का कितना अधिक उत्पादन है वहाँ पर। आज हम सब जानते हैं कि इज़राइल में हर चीज़ का उत्पादन बहुत ज़्यादा है। अब आप मुझे बताइए, परमेश्वर जो इज़राइलियों को इतना अबंडेंस देना चाहते हैं, क्या आपको और मुझे नहीं देंगे? हमारा परमेश्वर वही परमेश्वर है जो अबंडेंस देने वाला परमेश्वर है। आपको थोड़ा सा परिश्रम करना होगा और बहुत ज़्यादा आप बटोर पाओगे। संसारिक लोग अधिक परिश्रम करते, थोड़ा बटोरते हैं, लेकिन विश्वासी और परमेश्वर के लोग, खुदा के पीछे चलने वाले और भय मानने वाले लोग जो लालच के कारण कमाते नहीं हैं, परमेश्वर का भय मानते हैं और परिश्रम करते हैं। परमेश्वर उनके परिश्रम को, उनके परिश्रम को ऐसा ब्लेस करता है कि वो परिश्रम दस परसेंट करते हैं और जब वो उसकी बटोरते हैं तो वो सौ प्रतिशत बटोरते हैं। और जहाँ से नहीं बोते वहाँ से भी परमेश्वर उनको ब्लेसिंग देता है। प्रभु का वचन कहता है, गरार में जब इसहाक ने बोया तो सौ गुना बटोरा, जबकि वहाँ पर अकाल पड़ा था। वही परमेश्वर आज भी आपके और मेरे जीवन में वैसा ही परमेश्वर है। आज दुनिया में अकाल पड़ा होगा, लेकिन मैं आपको गारंटी ले रहा हूँ, आपके घर में अनाज बढ़ता जाएगा, आपके घर में अनाज बढ़ता जाएगा। जो आप नॉर्मल डेज में नहीं खाते थे, आप में से कितनों की गवाही है कि आपने लॉकडाउन में वो उत्तम से उत्तम चीज़ें खाई हैं। मेरे पर्सनल लाइफ की तो ये गवाही है। आप सबको भी परमेश्वर ने कितना सुरक्षित रखा, कितना ब्लेस किया। ये मत सोचिए कि हमारा बैंक बैलेंस बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है। आपके घर में अच्छा अनाज है, आपके घर में अच्छा भरपेट आप खा रहे हो और पहले से बेहतर खा रहे हो, ये गवाही तो आपके जीवन में ज़रूर होगी।
हाँ, फाइनेंशियल स्ट्रगल हो रहा है, कई लोगों के जीवन में हो रहा है, वो तो पूरे विश्व में हो रहा है, लेकिन क्या आप खाना खा पा रहे हो? सुख के साथ सूखा टुकड़ा और कहीं पले बछड़े के मांस खाने से उत्तम है। लेकिन आप और मैं इतने ब्लेस्ड हैं कि हम सुखी तो हैं ही हैं और सूखे टुकड़े की बजाय हम बहुत अच्छा भोजन कर रहे हैं। तो परमेश्वर ऐसा परमेश्वर है जो आपको हर दिन रोटी देने वाला परमेश्वर है। जब आप धन की एक प्रॉब्लम क्या है ना, जब धन आता है तो हम धन पे भरोसा करने लग जाते हैं, जब सामर्थ आती है तो हम सामर्थ पे भरोसा करने लग जाते हैं, जब हम हमारे पास पोजीशन आती है हम अपनी पोजीशन पर ट्रस्ट करने लग जाते हैं। और परमेश्वर की का वचन कहता है ना रथों पर ना घोड़ों पर भरोसा रखो। प्रभु का वचन कहता है हम तो यहोवा ही का नाम लेंगे। वाह, हालेलुया। परमेश्वर ने 300 लोगों को लेकर गए और गिदोन के द्वारा एक बड़ी जीत हासिल करवाई, मोआबियों को हरवा दिया। कारण क्या था? ताकि वो अपनी सामर्थ पर भरोसा न रखें। आपके पास कई हो सकता है कई लोगों के पास पैसा आता ही नहीं होगा, आता है चले जाता, थोड़ा आता है, उतना ही आता है जितना आपको ज़रूरी है, उतना ही आता है जितना आप बिजली का बिल दे दो, उतना ही आता है जितना आप पेमेंट कर दो, रेंट भर दो, जितना आप किराना खरीद लो, और लास्ट में आप देखते हो तो बिल्कुल आपके पास कुछ नहीं बचता। ऐसा क्यों होता है आपके साथ? अगर आपके साथ रेगुलर ऐसा हो रहा है तो हो सकता है परमेश्वर आपको ये सिखाना चाह रहे हो कि आप उन पर ट्रस्ट करें। We have to trust upon the Lord. प्रभु का वचन कहता है रथों और घोड़ों पर भरोसा रखने से उत्तम है कि हम खुदा का नाम लें, खुदा पर भरोसा रखें। इस पेंडेमिक में, इस महामारी के समय में भी परमेश्वर ने बेहतर खिलाया है हमें, बहुत अच्छा खिलाया है हमें। खुदा बाप का लाखों लाख शुक्र अदा मैं करता हूँ इस बात के लिए, आपके जीवन के लिए भी, मेरे जीवन के लिए भी। एंड I truly believe कि खुदा चाहे परिस्थिति कितनी ही विपरीत क्यों ना हो जाए, खुदा बाप आपको बहुत अच्छे से रखेंगे प्रियो। आप अच्छा पहनेंगे, आप अच्छा खाएंगे, आप अच्छे से रहेंगे। आज का ये वचन परमेश्वर ने मुझे दिया। कुछ ना कुछ परमेश्वर आपको बताना चाहता है, कुछ ना कुछ खुदा बाप आपसे बात करना चाहते हैं। I truly believe कि खुदा आपसे कुछ ना कुछ ज़रूर बात करेंगे। हालेलुया। Because मैंने ये वचन प्रिपेयर नहीं किया, एज ऑलवेज मैं प्रिपेयर नहीं करता हूँ। आज भी जब प्रभु ने मेरी दुआ हुई उसके बाद प्रभु ने मुझे दिया, मैंने कहा ओके लॉर्ड, अगर आप इसमें से बोलना चाहते तो आप बोलिए, अब मुझे तो पता नहीं कि क्या बोलना है। मैं ट्रस्ट करता हूँ कि खुदा बाप आपसे बात करेंगे और आपको लगेगा कि खुदा आपसे बात कर रहे हैं। हालेलुया, आमीन, थैंक यू जीसस. आप चिंतित हैं कि आपके आपके बिल्स कैसे पे होंगे, आपका घर कैसे चलेगा, आपकी कई चीज़ें पेंडिंग हैं, आप कई चीज़ें सोच रहे थे कि अब तक तो अगस्त तक तो हमारा ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, कुछ चीज़ें नहीं हो पाई। कोई इशू नहीं है डियर, कोई इशू नहीं है प्रियो। प्रभु का वचन कहता है जब वो आकाश के पक्षियों को खिलाता है तो वो तुम्हें भी खिलाएगा। मैं आपको सच बता रहा हूँ, अगर आप भरपेट खा पा रहे हो ना तो ये ही सक्सेस है लाइफ में। एक बात याद रखिए, सक्सेस अब ये नहीं है कि आपके पास क्या कितना बैंक बैलेंस है, अब सक्सेस ये है कि आप ज़िंदा हो और आप खाते-पीते हो, आपका परिवार भला चंगा है। क्योंकि जितने बड़े-बड़े धनाढ्य लोग हैं, वो भी आज डरे हुए हैं, लेकिन आप बिल्कुल सुरक्षित हो, निडर हो, अच्छे से खा रहे हो, पी रहे हो, आ रहे हो, जा रहे हो। खुदा बाप आपके साथ है, आपको मृत्यु का भी डर नहीं, क्योंकि आपको पता है कि अगर आपकी मृत्यु भी होती है तो खुदा बाप आपको अपने चरणों में लेकर अपनी उपस्थिति में स्वर्ग में ही लेकर जाएँगे। तो we are not afraid of this pandemic. हम इस वर्तमान स्थिति में इस महामारी से बहुत ज़्यादा डरे हुए नहीं हैं, हम डरे हुए नहीं हैं। हमें ट्रस्ट है कि हमारा खुदा हमारे साथ है और हमें कुछ नहीं होगा। और अगर वो बीमारी हम तक पहुँची भी, खुदा ना करे कभी पहुँचे किसी के ऊपर, लेकिन हमें बिल्कुल यकीन है खुदा पे, जब तक हमारी साँसें इस धरती पर रखी लिखी हुई हैं, कोई हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। बीमारी हो, चाहे कोई शत्रु हो, कुछ भी हो। हम वही लोग हैं जो भजन इक्यानवे के अनुसार विश्वास करते हैं कि जब हम खुदा के चरणों में बैठते हैं तो कोई मरी हमारे डेरे के निकट नहीं आएगी और खुदा के दूत हमारी रक्षा करते हैं। आप ऐसे ऐसे लोग हो, आप इतने ब्लेस्ड लोग हो, आप इतने धन्य लोग हो, आपको शोभा नहीं देता चिंता करना, आपको शोभा नहीं देता चिंता करना, और आपको शोभा नहीं देता कि कठिन परिश्रम करके आप धन बटोर कर अपने जीवन को धन पर ही ध्यान रखकर खर्च कर दो। परमेश्वर हमें शांति का, आनंद का, स्वर्गीय आनंद, स्वर्गीय उपस्थिति का जीवन देना चाहते हैं। ऐसा नहीं कि आप बारह-बारह घंटे परिश्रम करते रहो, करते रहो, करते रहो, करते रहो और आपके पास खुद के लिए समय नहीं है, ना दुआ के लिए समय, ना परिवार के लिए समय, तो ये जीवन फिर कैसा जीवन है? परमेश्वर ने हमें परिश्रम से हटाया नहीं है, लेकिन हमारे परिश्रम को बहुत कम कर दिया है, बहुत कम कर दिया है। और इस बात को आप रिसीव करिए अपनी लाइफ में। और मैं आप में से कुछ लोगों को बोलना चाहता हूँ, आप में से कुछ लोग जो एक्स्ट्रा लेबर करते हैं ना, आप एक्स्ट्रा परिश्रम करते हैं ना, वो खुदा की इच्छा से नहीं करते आप। और कई लोग ऐसे भी होते हैं जो खुदा की अगुवाई के बगैर जॉब कर रहे होते हैं। परमेश परमेश्वर चाहते थे कि वो ओ, वहाँ नहीं यहाँ जॉब करें। हो सकता है वहाँ सैलरी थोड़ी कम थी, लेकिन इनने सैलरी के चक्कर में, पोजीशन के चक्कर में, प्लेस के चक्कर में, या कोई मेट्रो सिटी या कोई बड़े शहर के चक्कर में, है ना, अपने आप को ऐसी तकलीफ में डाल दिया। आज उनके पास पैसा है लेकिन पीस नहीं है। खुदा का राज्य शांति का राज्य है। खुदा का राज्य परमेश्वर की उपस्थिति, परमेश्वर के साथ जीवन, स्वर्गीय आनंद का राज्य है। अगर आप खुदा के पीछे चल रहे हो और आपके पास शांति नहीं है तो आप खुदा के पीछे ही नहीं चल रहे। अगर आप अपने जीवन में जीते हुए शांति के साथ नहीं जी पा रहे हो तो कोई गड़बड़ है, कुछ गड़बड़ है आपकी लाइफ में। आपके डिसीजन में गलती है या आपकी वे ऑफ थिंकिंग में गलती है।
लालच के कारण कुछ लोग अधिक परिश्रम करके सोचते हैं हम बटोर लेंगे और अपने आप को संसार से मैच करना चाहते हैं कि हमारे पास तो ऑल्टो है और उनके पास बहुत अच्छी बड़ी गाड़ी है, तो काश हमारे पास भी वो गाड़ी हो जाती, हमारे पास बाइक है, हमारे पास कार हो जाती। हमारे पास जो है हम उसमें संतोष नहीं करते। खुदा का वचन कहता है संतोष सहित भक्ति बड़ी कमाई है। अब आप मुझे बताइए, प्रभु का आगमन निकट है, आज से कुछ ही साल में, या हो सकता है आज ही, या हो सकता है सरमन सुनते सुनते प्रभु का आगमन हो जाए, आपका सब कुछ यहीं के यहीं रखा रह जाएगा। तो आपके पास क्या है जो आप ऊपर लेकर जाते हो? खुदा के साथ रिश्ता। और उसी रिश्ते के लिए आपके पास समय नहीं है और आप ऐसा धन बटोर रहे हो जो कीड़ा का ही बिगाड़ता है। आप ऐसा धन बटोर रहे हो जो खराब होता है। आप ऐसा धन बटोर रहे हो जो बिल्कुल जिसका कोई भरोसा नहीं है। वो आज है कल नहीं होगा आपके पास। और वो धन भी किस भर, मतलब का जो हमारे तकलीफों में काम नहीं आए। आपके पास पैसा हो पैसा हो सकता है, लेकिन कोरोना, आपके पैसे से कोरोना ठीक नहीं होता है। अभी स्थिति ऐसी है और इसके बाद और सुनने में आ रहा है कि और परिस्थिति और बीमारियां बहुत ज़्यादा इससे ज़्यादा खतरनाक होने वाली हैं। तो हम किस पे भरोसा कर सकते हैं? खुदा बाप पे। संसार पैसे पे भरोसा करता है। हमारे पास जितना पैसा होगा हम उतने खुश होंगे, हम उतने आनंदित रहेंगे, हम उतने खुश रहेंगे। प्रभु का राज्य ऐसा नहीं है। आप खुदा के राज्य में आ गए हो, खुदा के राज्य के उसूल अलग हैं, खुदा के राज्य के उसूल अलग हैं। आपको शांति में रहना है, खुदा पर भरोसा रखना है, कल की चिंता नहीं करना है। खुदा पर भरोसा रखकर आप आज के दिन रोटी खा रहे हो तो खुश रहो। इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप आलसी हो जाओ और सोचो कि खुदा बाप हमारा पेट भर देंगे और आप कुछ ना करो, ऐसा भी नहीं है। लेकिन आप परिश्रम ना करो। परिश्रम का मतलब होता है काम करना, जॉब करना नहीं बोल रहा हूँ। परिश्रम का मतलब होता है आप लगे हुए हो, आप अपना पूरा फोर्स लगा रहे हो, ओवर टाइम कर रहे हो, ना ढंग खा से खा रहे हो, ना परिवार को समय दे रहे हो, संडे भी आप चर्च जाने के बजाय आप ऑफिस जा रहे हो। ये जो है ना, इसको कहते हैं परिश्रम, एक्स्ट्रा काम, एक्स्ट्रा बर्डन, एक्स्ट्रा वर्क, ताकि थोड़े चंद कागज के नोट हमें मिल जाएं। उसके लिए हम इतना जो एफर्ट लगाते हैं, घर वाले हमसे चिढ़े हुए हैं, रिश्ते टूटने पे आ रहे हैं, पत्नी परेशान है, बच्चों को समय ही नहीं दे पा रहे हैं, कुछ भी नहीं है, हमारी भी अंदर पीस नहीं है, हमारी फैमिली में भी पीस नहीं है। पैसा है, हो सकता है पैसे पे सोते हो, लेकिन नींद कैसे आएगी आपको जब तक आपके अंदर शांति नहीं हो, खुदा के साथ रिश्ता बेहतर नहीं है। प्रभु का वचन कहता है संतोष करो अपनी भक्ति के साथ, संतोष करो और खुदा में आनंदित रहो। और प्रभु आपको अंत के दिन में आपको आपकी हर ज़रूरत खुदा बाप पूरी करेगा। और अगर आप सोचते हो कि अब हम मिनिस्ट्री कैसे करेंगे, अब हम कैसे सेवा करेंगे, प्रभु का वचन ये भी कहता है, अंत के दिनों में परमेश्वर का वचन कहता है, प्रभु के वचन में साफ लिखा, गुप्त में गड़ा हुआ धन मैं उन्हें दूँगा। जितना धन जो है ये जो अंधकार के लोग, हाकिम लोग जितना इकट्ठा कर रहे हैं, प्रभु एक समय पर आपको देगा, ज़रूर देगा, बिल्कुल देगा। प्रभु ने वो किया है, मिस्रियों के साथ किया है। मिस्रियों का सारा धन जो है इजरायलियों को दे दिया और वो बड़े धनाढ्य होकर निकले, बहुत पैसे वाले होकर निकले। उन्होंने लूट लिया, वचन कहता है मिस्रियों को लूट कर निकल गए। <laughs> अब उनने क्या मेहनत करी थी, सोच कर देखिए, एक रकम जोड़ने में, एक हार सोने का जोड़ने में कुछ लोगों को जीवन लग जाता है। अब वहाँ मिस्रियों ने कितना परिश्रम करके वो जोड़ा होगा, और इजरायलियों ने एक ही रात में बोला कि हमें आप अपना गहने दे दो, और उनने बोला ओके ले जाइए आप। मतलब आपको लगता नहीं है थोड़ा अटपटा सा? ये है खुदा की ब्लेसिंग। बिना परिश्रम के खुदा जब धन देता है तो आप उस धन पर भरोसा नहीं रख सकते, आप खुदा पर भरोसा रखते हो और आप ये कहते हो कि खुदा ये मेरी काबिलियत से नहीं, खुदा बाप आपकी दया से मुझे मिला है। नहीं तो आप परिश्रम से ही बटोरोगे तो आप खुदा को क्यों धन्यवाद दोगे, क्योंकि मेहनत तो आपने की थी ना। जब आपको परमेश्वर यूँ ही ब्लेसिंग देता है तो आप उसके लिए धन्यवादी होते हो। इसका मतलब ये नहीं कि अब आप कल से जॉब छोड़ दो और बोलो कि भैया ने जो सरमन दिया था मैं बड़ा आशीषित हूँ, आपसे मैं घर में बैठूँगा। <laughs> ऐसा नहीं होना चाहिए। आप जो परिश्रम कर रहे हैं करिए, नो प्रॉब्लम। प्रॉस्पेरिटी खुदा की ओर से ही आती है। आ, प्रभु का वचन कहता है उन्नति स्वर्ग से आती है। इंग्लिश में लिखा है prosperity comes from the Lord. खुदा की ओर से ही प्रॉस्पेरिटी आती है। साम 73 में लिखा है, 75 में I think. सो परमेश्वर जब प्रॉस्पेरिटी देते हैं तो परमेश्वर को देने दीजिए। आप उसके लिए अपनी बुद्धि चलाना बंद कीजिए। प्रभु का वचन भी कहता है अपनी समझ का सहारा ना लेना, भरोसा रखो खुदा पर कि आपके जेब में पैसों की कमी नहीं होगी। और अगर थोड़ी कमी आप देख भी रहे हो ना, एक टाइम तक होगी, थोड़े टाइम बाद वो सारी परिस्थिति निकल जाएगी। जब घटी आती है तो भरपूरी का भरपूरी का प्रिपरेशन हो जाता है, होना होना चालू हो जाता है। इससे पहले कि इज़राइल में जो है बहुत सस्ता अनाज बिके, एक बहुत बड़ा अकाल था। और हम जानते हैं कि जब भी हमारे जीवन में कमी घटी आई है पिछले दिनों में, खुदा बाप ने उन्हें दूर किया है, परमेश्वर ने उन्हें हटाया है, हमारे जीवन से उन कर्जों को हटाया है। तो क्या हमारा खुदा आज नहीं हटाएगा? क्या हमारा खुदा आज नहीं हमारी समस्याओं को हल करेगा? आज हमारी ज़रूरतों को पूरा नहीं करेगा? क्या परमेश्वर आज हमारे साथ नहीं है कि वो हमारी सुधि ले? आज हमारे साथ नहीं है कि वो हमारी हेल्प करे? आज हमारे साथ नहीं है कि हमारी हर छोटी बड़ी बड़ी परिस्थितियों में वो हमारे साथ रहे? Lord is surely with us, but we have to trust on him. क्या ही धन्य है वह जो यहोवा पर भरोसा रखता है। हालेलुया। और अगर आप खुदा पर भरोसा रखोगे, उसको खुदा परमेश्वर को अपने सुख का मूल जानोगे, प्रभु का वचन कहता है तब वो आपके मनोरथों को भी पूरा करेगा। ऐसा नहीं है कि आपको मन मार के रहना पड़ेगा कि नहीं मुझे कुछ नहीं, अब तो बस प्रभु में आ गए तो बस ऐसी गरीब ही रहेंगे, हम तो कुछ नहीं होगा, हमारा कुछ नहीं होगा। ऐसी मेंटलिटी हटा दीजिए शत्रु की ओर से। खुदा अपने लोगों को बहुत ब्लेसिंग देते हैं। परमेश्वर के राज्य में सड़कें भी जो हैं सोने की हैं, तो आप कैसे सोच सकते हैं कि खुदा बाप आपको ऐसे ही रखेंगे? बिल्कुल नहीं रखेंगे। और ये मेंटलिटी हटा दीजिए कि हम प्रभु में होते हैं तो हमको गरीब रहना है। बिल्कुल नहीं, हम क्यों गरीब रहेंगे? क्यों गरीब रहेंगे? वचन कहता है पृथ्वी में जो कुछ भी है यहोवा का है। Everything is God's, everything belongs to God. खुदा बाप ने बनाए हैं सब, सारे हीरे जवाहरात, सारे सोना, ये सारे मेटल, ये सब खुदा बाप ने बनाए हैं। तो वो उसकी जो थोड़ा सा जो खुरचन है, <laughs> प्रभु को कष्ट नहीं होगा आपको मुझे देने में। हम क्यों टेंशन लेते हैं? क्यों टेंशन लेते हैं? आप इच्छा रखिए, खुदा बाप आपको देंगे। आप मुंह खोलिए, परमेश्वर उसको भर देंगे। आप उसके लिए परिश्रम करने की बजाय, झूठ बोलने की बजाय, चोरी करने की बजाय, इससे इधर ले लिया, इसका उधर कर दिया, इसकी टोपी उसके सर कर दी, झूठ बोल बोल के बिजनेस कर रहे हैं कि एक्स्ट्रा सौ रुपये मिल जाए, एक्स्ट्रा पचास रुपये मिल जाए, एक्स्ट्रा दस दस रुपये के लिए झूठ बोल रहे हैं। Come on dear people of God, come on, you are a believer. आप ऐसी हरकतें ना करें, आप ऐसे काम ना करें, कृपया। कृपया आप लोग अपने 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 धार्मिकता को ये छोटे छोटे रुपयों के कारण बेच ना दें। परमेश्वर आपको बहुत उंडेल कर देगा, परमेश्वर आपको स्वर्ग के झरोखे खोल कर देगा, अपरंपार आशीषों की वर्षा करेगा, लेकिन आप ठहरे तो रहिए। दस रुपए के कारण अपनी धार्मिकता, अपने स्वाभिमान को क्यों बेच देते हैं? क्यों झूठ बोलकर बिजनेस करते हैं? सच बोलकर नहीं कर सकते कि आपके पास हम तो इतने कमा रहे हैं, हम कमा रहे हैं, खत्म। और हमें नहीं बताना हम कितने कमा रहे हैं, हम इतने प्राइस में देंगे तो देंगे। लोग कहते हैं कि झूठ बोल के ही बिजनेस होता है। इजरायली लोग बिजनेस कर रहे हैं बिना झूठ बोले, वो लोग तो झूठ नहीं बोलते। उनके पास जो दस आज्ञाएं हैं, हो सकता है वो प्रभु को नहीं मानते होंगे, लेकिन दस आज्ञा में एक आज्ञा है कि तू झूठ ना बोलना, झूठी साक्षी नहीं देना। और हम सोचते हैं कि हम ऐसे धनाढ्य होंगे, बिजनेस का रूल है झूठ बोलना। क्या बड़ा है, बिजनेस बड़ा है, बिजनेस के उसूल बड़े हैं कि खुदा बाप बड़े हैं और खुदा बाप के उसूल बड़े हैं? बिजनेस और ये सब धरती का है, खुदा बाप के रूल्स स्वर्ग से आए हैं, वो हमेशा अटल हैं, कभी नहीं टलते। वचन हमेशा से स्थिर है। कितने लोग आए गए, कितने बिजनेसमैन आए गए, कितने बिजनेस उठे और नीचे गिर गए, खुदा बाप का वचन अटल है। खुदा बाप का वचन, आ, उनकी आज्ञाएं, उनके नियम, उनकी विधियां, उनके सारे के सारे जो भी स्टेट्यूट्स हैं, वो सब स्थिर हैं। तो आप किस पर भरोसा रखे हुए हो? वो जो आपके पड़ोसी बताते हैं बिजनेस ऐसे करना चाहिए, आप उन बिजनेसमैन को देखो, अब्राहम बिजनेसमैन थे, हाँ, याकूब बिजनेसमैन थे, इसहाक बिजनेस बिजनेसमैन थे। सुलेमान के राज्य में चांदी का मूल पत्थर सा हो गया था। खुदा बाप के भय मानने वालों को परमेश्वर ने ऐसी सामर्थ दिखाई है। सुलेमान के राज्य में जब तक वो राज्य करता रहा, पूरे इज़राइल में शांति रही। किसी को डर नहीं होता था कि कोई हम पर चढ़ाई करेगा। उसके पास इतना पैसा था, इतनी उसके पास रुतबा था। परमेश्वर का भय मानने वालों को परमेश्वर ऐसी ब्लेसिंग देता है। सारे राजा आते थे, उत्तम से उत्तम चीजें सुलेमान के पास लेकर जाते थे। ओपीर का कुंदन जो कि माना जाता है कि यही एमपी में, और ये मेरे ख्याल से हरदा के आसपास एक बहुत वर्षों पहले, हजारों साल पहले एक जगह थी ओपीर का कुंदन, यहाँ से जाया जाता था और यहाँ से सुलेमान के पास जाया करता था। क्या आप सोच सकते हैं? उसने दूर देशों से हाथी दांत, मोर पंख, है ना, और चंदन और सोना, चांदी, उत्तम तेल, उत्तम खुशबूदार तेल, जितने भी उत्तम जो गंधरस होते हैं, दाखरस होते हैं, उत्तम से उत्तम ब्लेसिंग दूसरे राजा ले जाकर देते रहते थे। ये पूरे सुलेमान के जीवन काल में उत्तम से उत्तम ब्लेसिंग इज़राइल में इकट्ठी होती थी। पूरी दुनिया से लोग आ, कीर्ति सुनने आया करते थे इज़राइल में कि सुलेमान को परमेश्वर कैसी ब्लेसिंग दी। वही परमेश्वर आपका मेरा परमेश्वर है, वही परमेश्वर है। वो दो पहिया से चार पहिया नहीं कर सकता क्या? वही परमेश्वर हमारा परमेश्वर है जो चांदी के मोल को पत्थर का सा कर देता है। पत, मतलब पत्थर की तरह चांदी पड़ी रहती थी इज़राइल में, एक ऐसा दौर था। आपका मेरा परमेश्वर कभी नहीं बदलता, कल आज एक वाणी के एक सा है। आप खुदा पर, पर भरोसा तो रखिए, आप थोड़ा होल्ड ऑन तो करिए, आप थोड़ा धीरज तो धरिए। आप इस बात पे धीरज धरिए कि हमने आज भरपेट खा लिया है, खुदा बाप कल हमारी सहायता ज़रूर करेगा। और आप दुआ करिए, और हम दुआ करेंगे इस विषय के लिए। फाइनेंशियल मैटर बहुत बड़ा मैटर है और we all are suffering for for that matter. हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, कई बार मैं भी होता हूँ, हम लोग होते हैं, कोई इशू नहीं है, लेकिन हमारा ट्रस्ट खुदा पे होना चाहिए। मैं ये प्रचार कर रहा हूँ आज। हमारा भरोसा खुदा बाप पे होना चाहिए, खुदा बाप हमारी ज़रूरतों को पूरा करेंगे। प्रभु का वचन कहता है, एक सेवक आके कहता है, प्रभु मुझे तेरे पीछे हो लेने दे। प्रभु ने कहा कि जंगली जानवरों के भी जो होते हैं बसेरे होते हैं, घर होते हैं, मेरे पास सर ढकने की जगह नहीं है। वो खुदा, उसके पास एक घर नहीं था कि वो अपना सर छुपा सके उस घर में। किसी कभी लाजर के घर में, कभी पतरस के घर में, कभी इसके घर में, कभी उसके घर में। वो बिना घर के इस धरती पर था।
ताकि आप अपने घर में रह सको। वो एक जोड़ी कपड़े में था ताकि आपके पास भरपूरी हो। उसके पास पैसा नहीं था तो मछली पकड़कर जो है अपना ऋण अदा किया, टैक्स पे किया। प्रभु घटी में रहे ताकि आप भरपूरी में रहो, तो प्रभु की इच्छा है कि आप भरपूरी में रहो। प्रभु आपका वेट कर रहे हैं। प्रभु आपके क्या होता है ना, कई बार हम लोग घटी में क्यों रहते हैं? ताकि हमारे अंदर से जो रुपए का मोह है ना, पैसे पर जो भरोसा है, रुपए पर जो लालच है, वो सब टूट जाए हमारे अंदर से। कभी-कभी इसलिए भी होता है। अगर आपकी कमजोरी पैसा है, खुदा बाप से दुआ करिए कि वो आपकी लाइफ से दूर हो जाए। एक तरफ खुदा अगुवाई देता है, उस मिनिस्ट्री में मत जाना, आप अकेले सेवा करो। हम लोग बस मिनिस्ट्री में पैसा मिलेगा इसलिए हम मिनिस्ट्री में चले जाते हैं और हम सोचते हैं खुदा बाप खुश हो जाएँगे, हम सेवा करें, यहाँ करें, वहाँ करें। खुदा बाप की इच्छा आपको के लिए जो है आपको उसको पूरा करना चाहिए। आपको ये नहीं देखना चाहिए कि आपको कैस क्या मिल रहा है उसमें, आपको कितना रिटर्न मिल रहा है उसमें। झूठ बोल बोल के अगर हम मिनिस्ट्री करेंगे, झूठ बोल बोल के हम सेवा करेंगे, झूठ बोल बोल के हम बिजनेस करेंगे, झूठ बोल बोल के हम अपनी नौकरी करेंगे, चापलूसी करेंगे, कैसे काम चलेगा? हम क्या शो करेंगे? खुदा बाप जब स्वर्ग से देखेंगे, इसी कारण से तो हम हमारे पास फिर ब्लेसिंग नहीं आ पाती, हमारे पास धन नहीं आ पाता, हमारे पास प्रॉस्पेरिटी नहीं आ पाती, क्योंकि हम हम लॉयल नहीं है, हम विश्वास योग्य नहीं है, हम भरोसे के लायक नहीं है। जब हम दस रुपए के लिए इतना पवित्रता को दाव पे लगा देते हैं, झूठ बोलते हैं, सो केवल सौ रुपये, केवल हज़ार दो हज़ार के लिए, तो परमेश्वर इतना पैसा दे देगा तो हम तो खुदा बाप को आराम से भूल जाएँगे। सिंपल है। कुछ लोगों ने अपना जीवन खराब कर दिया है, अपना समय खराब कर दिया है, और कुछ लोग तो अपने जीवन के इस पड़ाव पे पहुँच गए हैं कि अब ना उनने परिवार के साथ समय बिताया, ना कुछ बिताया, अब वो अकेले पड़ गए। कम ऑन, परमेश्वर ने जो जीवन दिया उस जीवन को समझो, अपने खुदा के साथ समय बिताओ, अपने परिवार के साथ समय बिताओ, अपनी पत्नी के साथ, अपने बच्चों के साथ समय बिताओ। हाय तौबा हाय तौबा मत करो। जितना परिश्रम कर रहे हो उतना ही परिश्रम करो। ओवर परिश्रम करके ज़्यादा धन बटोरने के चक्कर में, ज़्यादा धन बटोरने के चक्कर में, ज़्यादा अच्छी प्लेस पोजीशन और उस चीज़ के पीछे भागने के चक्कर में, दीनता नम्रता के पीछे भागोगे ना, प्रभु का वचन कहता है धन्य वे जो नम्र हैं वे पृथ्वी के अधिकारी होंगे। आपको पता है धरती के नियम अलग हैं मेरे भाई मेरी बहन, खुदा बाप के नियम अलग हैं। मैं सच कह रहा हूँ आपको, आप दीन हो जाओ, मैं गारंटी ले रहा हूँ आपको एक अच्छा पद मिलेगा। गारंटी है इस बात की, क्योंकि मेरे खुदा का वचन नहीं टल सकता। वो वचन हमारा आधार है, वो वचन मेरी जड़ है, वो वचन हमारी हड्डी है, रीढ़ की हड्डी वो वचन है। प्रभु का वचन साफ कहता है धन्य वे जो नम्र हैं पृथ्वी के अधिकारी होंगे।
वो नहीं जिनके पास सर्टिफिकेट है, वो नहीं जिनके पास पोजीशन है, वो नहीं जो घूस दे के अधिकारी बन सकते हैं, जो बहुत अच्छे पढ़े हुए मेरिट में आए हुए, वे लोग जो नम्र हैं, वचन कहता है पृथ्वी के अधिकारी होंगे। आप तो अपने डिपार्टमेंट में अधिकारी बनना चाहते हो, आप तो अपनी पोजीशन में, अपने बिजनेस में एक अच्छी पोजीशन प्राप्त करना चाहते हो। खुदा का वचन कहता है धन्य वे जो नम्र हैं, पृथ्वी के अधिकारी होंगे। खुदा बाप अपने लोगों को टॉप मोस्ट पोजीशन पे, क्रीम पोजीशन पे ले जाना चाहते हैं, पहुंचाना चाहते हैं। आप ट्रस्ट तो करिए, आप वेट तो करिए। हम लोग वेट नहीं कर पाते, हम लोग को लगता है कि बस तुरंत मिल जाए हमें, कोई शॉर्टकट हो जाए उसमें आराम से हमें। हाँ, याकूब ने चौदह साल वेट किया, यूसुफ ने सालों वेट किया, तब जाके उनको वो प्रॉस्पेरिटी मिली। तब जाके परमेश्वर ने जब उनको पूरी तरह से देख लिया, परख लिया, परमेश्वर ने उनको देखा, उनको सिखाया कि वो उस धन को मैनेज कर सके, तब परमेश्वर ने उनको धन भी दिया। परमेश्वर वो अच्छा एक चीज़ और सोचिए, परमेश्वर आप आप मांग रहे हैं बहुत ज़्यादा पैसा या कुछ भी एक्स वाई जेड, परमेश्वर वो चीज़ आपको देना भी चाहते होंगे, कई बार इसलिए भी नहीं दे पाते, पता है क्यों? क्योंकि आप उसको मैनेज नहीं कर सकते। ट्रू, ये बिल्कुल सच है। परमेश्वर ऐसी चीज़ हमें दे जिसको पाकर हम परमेश्वर से दूर हो जाएं या हम खुद करप्ट हो जाएं या हम जो हैं भटक जाएं या हम अपने जीवन की हानि उठाएं, तो उससे बेहतर है कि प्रभु हमें ब्लेसिंग ना दे। तो परमेश्वर कई बार हमें इतना ज़्यादा आशीषित जो हम चाहते हैं उस वे में करने की बजाय हमारी ज़रूरतों को पूरा करते जाते हैं ताकि हम मैच्योरिटी में आ जाएं, हम लालच से बाहर निकलें, अपना भरोसा इन चीज़ों पर रखने की बजाय खुदा बाप पर रखें, और जब हम मैच्योर हो जाएंगे तो परमेश्वर हमें वो भी दे देंगे। मुझे याद है मैं बचपन में कुछ चीज़ अपने पिता से मांगा करता था। हमारे घर में एक बंदूक थी तो मुझे बड़ा शौक था उसको चलाने का। तो मेरे पापा जी हमेशा कहते, मैं बड़ा छोटा था और वो बंदूक थी तो पापा जी जब भी उसे चलाते थे तो मेरे को बड़ा अच्छा लगता था कि मुझे भी चलाना है, मुझे भी चलाना है। पापा जी ने बोला था जब तक तुम टेंथ पास आउट नहीं करोगे तब तक मैं तुम्हें चलाने नहीं दूंगा बंदूक। अब टेंथ पास आउट का मुझे लगता था कि यार ये क्या बात होती है, बंदूक घर की है, बंदूक अपनी है, आप मुझे दे दीजिए मैं चला लूँगा, कोई बात नहीं, कोई इशू नहीं। अब ये इतनी पोजीशन कि मैं टेंथ तक वेट करूं, तब तक मैं बंदूक को देखता रहता था, दीवार पे टंगी रहती थी और बस यही सोचता था टेंथ क्रॉस होने में इतने साल हैं, इतने साल हैं। <laughs> <laughs> ताकि मुझे बंदूक चलाने को मिले। <laughs> क्या आप समझ रहे हैं? क्यों टेंथ? ताकि मैं एक ऐसी एज में आ जाऊँ जहाँ पर मुझे सही गलत का नॉलेज हो जाए, जहाँ पर मेरा बॉडी इतना हो जाए कि मैं उस भारी बंदूक को उठा सकूँ और मेरे पास समझ हो जाए, ताकि मैं उससे खुद की हानि या खुद दूसरों की हानि ना कर लूँ। वो रियल गन थी। तो उसके लिए एक मैच्योरिटी, एक लेवल, एक पोजीशन का होना ज़रूरी है, ताकि मेरे पिता मुझ पर ट्रस्ट कर सकें कि मैं इसको अभी बंदूक दूँगा तो अभी ये मैनेज कर लेगा, अब मुझे टेंशन की बात नहीं है। ऐसे ही हमारे स्वर्गीय पिता हैं, जब तक वो हमें ब्लेसिंग नहीं देते, जब तक उनको ये ट्रस्ट ना हो जाए कि आप उस चीज़ से अपनी हानि ना कर लो कहीं या दूसरों की हानि ना कर लो कहीं, आप उस चीज़ को मैनेज कर सको। भैया मेरी शादी कब होगी? जब आप मैच्योर बन जाएँगे, आप अपने आप का ख्याल नहीं रखते, आप अपने आप को टाइडी नहीं रखते, आप अपने कपड़ों को टाइडी नहीं रखते, आप अपने बिस्तर को टाइडी नहीं रखते, आप अपने आप को डेली क्लीन नहीं रखते, आप अपने आप को बेहतर नहीं रखते, आपकी शादी करके करोगे क्या आप? जो खुद को मैनेज नहीं कर सकता वो दूसरे, अब एक जीवन साथी को कैसे साथ में रखकर मैनेज करेगा? प्रभु आप कुछ लोगों पर ट्रस्ट नहीं करते हैं कि वो किसी जीवन साथी को कैसे एकदम से आपकी शादी हो सकती है? क्या आप भरोसे लायक हो कि आप एक और अपने शख्स को, अपने जीवन साथी को आप पाल लोगे? अगर आप लड़के हो तो, और अगर आप लड़की हो तो आप जानते हो कि पुरुष क्या होता है, आप जानते हो कि मैरिज क्या होती है। आपके आपके पास है ही नहीं उसके प्रिंसिपल्स नहीं है आपके पास, बिब्लिकल प्रिंसिपल जिनके आधार पर आप एक शादीशुदा जीवन को बेहतर बना सको। तो कैसे आपकी शादी होगी? आप पहले बेहतर इंसान बनो, आप ऐसे इंसान तो बनो। मैं एक उदाहरण बताता हूँ। मान लीजिए, उदाहरण है ये, मेरे पिता हैं, मेरे पिता की एक बेटी मेरी बहन है। मेरे पिता उस इकलौती लड़की को किसी ऐसे लड़के को क्यों देंगे जिसका खुद का भरोसा नहीं है, जो खुद मैच्योर नहीं है, जो खुद बचकानी अम, सोच रखता है, मैच्योरिटी उसकी लाइफ में नहीं है, अपने आप को ढंग से नहीं रखता, क्लीन नहीं रहता, घर का प्रबंध नहीं कर पाता, कमाता नहीं है। तो वो पिता जो संसारिक पिता हैं, अपनी बेटी को ऐसे शख्स को क्यों देंगे? ऐसे ही हमारे स्वर्गीय पिता हैं। स्वर्गीय पिता आपको अपनी फूल की तरह, है ना, हीरे की तरह बेटी क्यों देंगे, बताइए आप? <laughs> क्यों परमेश्वर आपको अपनी अ, अ, संतान दे देंगे जिसे परमेश्वर ने हर बुराई से बचा के रखा, ताकि आप उसकी लाइफ को खराब कर दो, बिगाड़ दो?
आपको खुद जीना नहीं आता है, आप उसको क्या पालोगे, उसको कैसे रखोगे, आप उसको कैसे मैनेज करोगे? आपकी खुद की लाइफ का भरोसा नहीं है, आपकी खुद की लाइफ का एक आप फर्म जगह पे खड़े नहीं हो, आप दलदल से खुद निकल रहे हो, चट्टान पर आए नहीं हो और आप बोलते हो कि इस दलदल में मुझे एक जीवन साथी दे दे। चट्टान पे आ जाओ, पोजीशन पे पहुँच जाओ, कुछ कर लो, कुछ ऐसी स्थिति में आ जाओ जहाँ पर आप कह सको कि नहीं हाँ मैं ट्रस्ट इस भरोसे लायक हूँ कि मैं भाई अपने जीवन को और एक जीवन साथी को लेकर चल सकूँ। Praise the Lord. चलिए, हम वचन कहाँ से कहाँ पहुँच गए, लेकिन मैं विश्वास करता हूँ कि जो भी बातें होती हैं हमारे कुछ ना कुछ सीखने के लिए होती हैं और मिलता है कुछ ना कुछ। प्रभु का वचन कहता है धनी होने के लिए परिश्रम ना करना। क्यों परिश्रम कर रहे हो? भरोसा रखना। <laughs> परिश्रम बड़ा है कि भरोसा? आप वो नहीं पाते जो आप परिश्रम करके कमाते हो, आप वो पाते हो जो आप भरोसा करके खुदा के बाप के द्वारा प्राप्त करते हो। तो आप परिश्रम से ज़्यादा महत्वपूर्ण रखो भरोसे को, अपनी प्रेयर लाइफ को। प्रेयर करो और भरोसा रखो, खुदा बाप आपकी ज़रूरतों को पूरा करेगा और जितना परिश्रम कर रहे हो उतना बहुत है। हाय तौबा करने की ज़रूरत नहीं है, कमाओ और खाओ। परमेश्वर उस हज़ार रुपये को दस हज़ार रुपये कर देगा, दस हज़ार को एक लाख रुपये कर देगा। आपके वो दस हज़ार रुपये संसारिक लोगों के दस हज़ार रुपये की तुलना में बहुत ज़्यादा होते हैं, याद रखिए। हम हम विश्वासियों का सौ रुपये भी होता है ना, बड़ा ब्लेस्ड होता है, खास तौर पर जब उसमें से टाइथ निकली हुई हो, है ना। टाइथ ही नहीं दे रहे, टाइथ ही नहीं दे रहे तो फिर तो गड़बड़ है, क्योंकि प्रभु का वचन साफ कहता है। इसलिए दशवांश समय पर दो, कैसे भी दो, आपको दशवांश समय पर देना है, नहीं तो आपकी लाइफ में हो सकता है कि समस्या आए। मेरे मेरे साथ हुआ है, आप मानिए तो अच्छी बात है, वचन सिखाना मेरा काम है। मलाकी तीसरे अध्याय में लिखा हुआ है कि आप दशवांश दें। मैं अपने लिए नहीं मांग रहा हूँ, मैं आपको वचन सिखा रहा हूँ। मेरे खुदा ने मुझे संसार में रखा है तो मेरा खुदा जब कौवों को खिलाता है तो मुझे भी खिलाएगा। मैं अपने लिए नहीं बोल रहा हूँ, आप आप अपनी लाइफ को देखिए कि आप दे पा रहे हैं कि नहीं दशवांश, टाइथ दे पा रहे हैं कि नहीं। मैं देता हूँ टाइथ। प्रभु जी ने मुझे सिखाया कि तू भले ही सेवक है तो टाइथ रेगुलर निकालनी, टाइथ तुझे देना है, उसमें कंजूसी करेगा तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। और मेरे साथ हुई है गड़बड़, तो मैं ठोकर खा खा के मैं सीखा हूँ कि भाई इस क्षेत्र में मजाक नहीं होना चाहिए। और एक और उसूल है, वो भी सुनिए। अगर आप जैसा भी आप बीज बोते हो ना, वैसे ही आप फसल काटते हो। अगर आपको धन की आशीष चाहिए तो धन बोना सीखो, अगर आपको समय की आशीष चाहिए तो समय बोना सीखो, अगर आपको प्रेम की आशीष चाहिए तो प्रेम बोना सीखो, दया की आशीष चाहिए तो दया, दया बोना सीखो। यही तो है प्रभु के वचन में क्या लिखा है, धन्य है वे जो दयावंत हैं, उन पर दया की जाएगी। अच्छा, दया करने वाले दया बोते हैं तो दया हो मिलती है। जो धन बोते हैं उनके पास धन की ब्लेसिंग आती है, जो प्रेम बोते हैं वो प्रेम काटते हैं, मेल मिलाप बोते हैं तो उनके साथ मेल मिलाप होता है, जो दूसरों का भला करते हैं परमेश्वर उनके समय पर उनका भला करवा देते हैं।
जैसा आप बोते हैं वैसा आप काटते हैं। अब आप सोचते हैं हम दुआ अधिक कर लें, मतलब हम दुआ बोएँ और पैसा काट लें, तो नहीं होगा। दुआ बोओगे तो आत्मिक जीवन काटोगे, पैसा नहीं। अधिक अत्यधिक दुआ करके देख लो आप, आपको पैसा बोना पड़ता है ताकि आप पैसा काटें। कुछ लोग शायद इस बात में मेरे इस बात से सहमत ना भी हों, लेकिन मेरे जीवन का अनुभव यही है और मैं इसे वचन से भी जानता हूँ, ये होता है, मेरे साथ तो हुआ है। आप करके देख लीजिए, जबरन थोपने वाली बात नहीं है, आप करके देख लीजिए। प्रभु जी का वचन साफ कहता है, मलाकी तीसरे अध्याय में आप बोइए। तो प्रभु का वचन क्या कहता है कि परिश्रम नहीं करना। एक तरफ हम परिश्रम किए जा रहे किए जा रहे, ना दशवांश निकाल रहे, ना हम खुदा बाप के राज्य के लिए कुछ करते, और फिर हमारा जो पैसा है बस उड़ जाता है। एक लाख रुपए पेमेंट है, लेकिन कहाँ जाती है हमको दिखाई भी नहीं देती। धनी होने के लिए परिश्रम करने की बजाय खुदा बाप पर भरोसा रखना उत्तम है। और प्रभु का वचन कहता है अपनी समझ का भरोसा छोड़ना। समझ का भरोसा, अरे मैं यहाँ इन्वेस्ट कर दूँ, वहाँ इन्वेस्ट कर दूँ, ऐसा कर दूँ, ऐसा इन्वेस्ट कर दूँ, ये इन्वेस्ट कर दूँ। सबसे अच्छा इन्वेस्टमेंट बताऊँ क्या है? खुदा के राज्य में। जो कोई सी भी सेवक, जो कोई सी भी सेविका, जो कोई सी भी मिनिस्ट्री सच्ची सेवा करते हैं, जहाँ पर आप टाइथ तो देखो, जिस भी चर्च के आप मेंबर हो, जिस भी चर्च के आप मेंबर हो, अगर आप मेरे चर्च के मेंबर हो तो आपको टाइथ तो चर्च में ही जाना चाहिए। उसके बाद जो एक्स्ट्रा आप देना चाहते हो तो वो आप किसी भी मिनिस्ट्री में दे सकते हो, चाहे यहाँ प्रार्थना भवन में, चाहे आप कहीं भी दे सकते हो। टाइथ आप सोचो कि टाइथ आपकी दस हज़ार हो रही है, पाँच हज़ार आप यहाँ दे दो, बाकी पाँच हज़ार आप और कहीं दे दो, तो ऐसा नहीं होता। टाइथ जो है स्थानीय कलीसिया को जानी चाहिए आपका। बाकी जो ऊपर है, जो भी आप देना चाहते हो वो आप चाहे जितना दो, कोई इश्यू नहीं होता है, ठीक है। तो ये चीज़ है। टाइथ को दस टुकड़े करके कि हम वो मिनिस्ट्री में है ना पोस्ट वो कर दे, डीडी भेज देंगे, फिर इस मिनिस्ट्री में हम गूगल पे कर देंगे, फिर इस मिनिस्ट्री में ये पास्टर को हम, ऐसा नहीं होता। टाइथ जो होती है आपके चर्च में जानी चाहिए और उसी जगह जानी चाहिए, नहीं तो गड़बड़ होती है, ठीक है। मेरा काम था बताना, जस्ट उसके लिए मैंने बता दिया। यही है, हम अपनी समझ का सहारा ले लेते हैं। प्रभु का वचन कहता है अपनी समझ का भरोसा छोड़ देना, भरोसा छोड़ दो अपनी समझ का। सिंपल सी बात है, जिस खेत में से हम खाना खा रहे हैं उस खेत में अगर हम थोड़ा अनाज और डाल देंगे तो हमारा कुछ नहीं जाएगा। हम वहीं उठ रहे हैं, वहीं बढ़ रहे हैं, वहीं से हमारे लिए दुआ हो रही है, वहीं हमारे लिए उपवास हो रहा है, वहीं हमारे लिए सपोर्ट हो रहा है, वहीं से हम कवरिंग में आ रहे हैं, तो वहाँ पर हमें बोने में क्यों कष्ट है? बोना चाहिए, है ना। खैर वो एक अलग इशू है। प्रभु का वचन कहता है परिश्रम करने के बजाय क्या कर सकते हो आप? भरोसा कर सकते हो, है ना। और समझ का सहारा लेने के बजाय आप जब खुदा पर भरोसा करते हो, अपनी समझ का सहारा छोड़ देते हो, खुदा से कहते हो प्रभु लॉर्ड I trust you, मुझे भरोसा है कि आप मुझे मेरे परिवार को अच्छे से रखेंगे, आप मेरे परिवार को चलाने वाले परमेश्वर हैं, आप हमारे घर के सर और मुखिया हैं, आप हमें लीड कीजिए, आप हमें गाइड कीजिए, आप हमें बल दीजिए, आप हमें स्थिर रखिए।
हमें क्या खाना है, आप लिस्ट बनाकर मम्मी पापा को रो रो कर लिस्ट देने की बजाय खुदा आपसे कहिए, लॉर्ड मुझे ये खाना है। मैं आपको क्या बताऊँ, कितने लोगों की ऐसी गवाही है, बस वो ये सोचते हैं कि आज ही अगर हमें ये मिल जाता। पड़ोसी पता नहीं कहाँ से चीज़ लेके आ जाता है, ठेले वाला कहाँ से वो चीज़ लेके आ जाता है और उनको ब्लेसिंग मिल जाती है। खुदा बाप आपके विचारों को देखकर आपको वो अच्छी उत्तम वस्तुएँ खिलाता है। प्रभु का वचन कहता है, सुलेमान सुलेमान इतना धनाढ्य था, फिर भी जंगली शोषण को जो वस्त्र पहनाए गए, सुलेमान भी ऐसे वस्त्र नहीं पहन पाया था। तो आपका मूल्य, मेरा मूल्य जंगली घास से तो अच्छा है, बेहतर है। प्रभु ने जंगली घास के लिए जान नहीं दी, आपके लिए मेरे लिए दी है। कोई अच्छी वस्तु हमारे लिए क्यों रख छोड़ेगा? प्रभु का वचन कहता है, तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्तुएँ देते हो, मैं स्वर्गीय पिता अर्थात अच्छी वस्तुएँ क्यों नहीं देंगे? पवित्र आत्मा जी क्यों नहीं देंगे? बेस्ट से बेस्ट ब्लेसिंग क्यों नहीं देंगे? लॉर्ड is waiting. प्रभु इंतजार कर रहे हैं कि आपको दें। आप अपने आप को वैसा इंसान बनाइए। खुदा आपसे कहिए, खुदा जो भी वो ब्लेसिंग आने में रुकावट है वो टूट जाए, दूर हो जाए। और हाँ, अगर आपके पास ये ये सरमन पहुँच रहा है और अगर आप कलीसिया के सदस्य नहीं हैं, कोई इश्यू नहीं। आप जब यूट्यूब में होगा, यूट्यूब के कमेंट में आप भेजिए कि आपको अगर फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, क्योंकि प्रभु जी ने मुझे बोझ दिया है। एक दिन सुबह मैं बैठा था, परमेश्वर प्रभु जी मुझे बोझ दे रहे थे कि कलीसिया में बहुत से ऐसे लोग हैं और भी दुनिया में कई ऐसे लोग हैं जो आर्थिक समस्या में बहुत ज़्यादा फंसे हुए हैं। तो मैं उन विषयों के लिए उपवास रखना चाहता हूँ। हो सकता है एक या तीन दिन, कोशिश करूँगा कि तीन दिन अगर प्रभु जी ने चाहे तो, एक से तीन दिन जो भी हो सकता है डिसाइड होगा, तो मैं उस दिन फास्ट रखूँगा और मैं सबके लिए एक एक का नाम लेकर, उनकी परिस्थितियों को लेकर खुदा बाप के चरणों में जाऊँगा और दुआ करूँगा। और आप अपना नाम मुझे भेज सकते हैं, मुझे पर्सनली व्हाट्सएप कर दीजिए, ग्रुप में भेज सकते हैं, प्रे फॉर मी, मेरी ये प्रॉब्लम है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, बस इतना बोल दीजिए, मेरे लिए दुआ कीजिए फाइनेंशियल प्रॉब्लम के लिए। आपका नाम लेकर दुआ की जाएगी। और आप लोग जितने सुनने वाले हैं प्रिय कलीसिया के सदस्य, आप लोग को भी आ, को भी बताया जाएगा कि कब फास्टिंग है। तो आप अगर चाहें तो, कंपलसरी नहीं है, अगर आप चाहें शामिल हो सकते हैं तो होइए, नहीं है तो कोई इशू नहीं है, आपको ज़बरदस्ती नहीं है कि आप रखें। लेकिन आप हाँ ट्रू में आप सिचुएशन फील कर रहे हैं तो सब लोग नहीं तो कोई एक जन, और सब लोग रख सकते हैं तो सब लोग घर के कोई भी रख सकते हैं। मैं आपको इस चीज़ में फोर्स नहीं कर रहा हूँ, मैं ये बता रहा हूँ कि मैं फास्टिंग करूँगा, अगर आप चाहें तो मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो भी मैं आपके लिए दुआ ज़रूर करूँगा। और फाइनेंशियल मैटर अब कलीसिया से, प्रार्थना भवन से उड़ जाएगा, ख़त्म होना चाहिए ये भाप की तरह बिल्कुल। अब कोई के भी जीवन में फाइनेंशियल मैटर की प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये बोझ प्रभु जी ने मुझे दिया।
एक दिन मैं बैठा हुआ था, परमेश्वर मुझसे बातें कर रहे थे, मैं बड़ा चिंता में आ गया कि प्रभु जी कितना स्ट्रगल कर रहे हैं लोग, मुझे तो नहीं बताते, मुझे नहीं पता है, लोग मुझे फ़ोन करके नहीं बोलते कि हमारे लिए फाइनेंशियल मैटर के लिए दुआ करो, लेकिन मैं जब खुदा बाप ने मुझे बताया कि उनकी स्थिति ऐसी है, कई लोगों की स्थिति, प्रभु ने वो बर्डन दिया, तो मैं बड़ा परेशान हुआ कि मैंने कहा प्रभु इसके लिए तो बिल्कुल मैं दुआ करूँगा, और मैं भी स्ट्रगल कर रहा हूँ पर्सनली। तो हम सब मिलकर जब फास्टिंग प्रेयर करेंगे, प्रभु हमारी सहायता करेंगे। अगर आप फास्टिंग प्रेयर नहीं कर सकते तो केवल प्रेयर करिए मेरे साथ, फास्टिंग नहीं दे सकते कोई इश्यू नहीं, आप प्रेयर करिए। प्रेयर is important, fasting भी ज़रूरी है, अगर नहीं हो पाती है कोई इश्यू नहीं, आप प्रेयर करिए, आपको इन्फॉर्म किया जाएगा मोस्ट प्रोबेबली अगर प्रभु जी ने चाहा तो कल से, या जैसे भी प्रभु अगुवाई देते हैं, ग्रुप में आपको बता दिया जाएगा। सो, आप और अगर कलीसिया से बाहर के हैं, यूट्यूब के थ्रू आपको मिलता है, क्योंकि कई लोग शेयर भी करते हैं। अगर आप ऐसे हैं, आपको लगता है वचन से परमेश्वर ने बात की और आपको लगता है कि आप इस उपवास प्रार्थना में शामिल होना चाहते हैं या फिर आप अपने लिए प्रार्थना निवेदन देना चाहते हैं, तो आप यूट्यूब के कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कीजिए, या अपना नंबर सेंड कीजिए या कमेंट कीजिए कि yes I want to involve, I want to be a part of that fasting prayer. बिल्कुल आपको जोड़ा जाएगा और आपके लिए दुआ की जाएगी। ठीक है, मैं विश्वास करता हूँ इस वचन के द्वारा आप आशीषित हुए हैं। हमें खुदा पर भरोसा रखना है, वो हमें हर उत्तम आशीष देगा। अपनी समझ से बढ़कर हमें खुदा पर ट्रस्ट रखना है। परमेश्वर आप में से कई लोगों को परमेश्वर उन्नति देने जा रहा है, इस बात को याद रखिए। कुछ लोगों को परमेश्वर उन्नति देने जा रहा है। इस समस्या के बीच में जब सब लोग नीचे जा रहे हैं, आप लोग ऊपर जाएंगे, प्रभु आपको ब्लेसिंग देने जा रहे हैं। ये अपने मन से नहीं बोल रहा हूँ, परमेश्वर ने रिसेंट में मुझे बोला, क्योंकि मैं आपको खुश करने के लिए कुछ नहीं बोलता, आप लोग मुझे जानते हैं। प्रभु जी ने मुझे बताया है दो लोगों के जीवन में ब्लेसिंग आ रही है, दो लोगों के जीवन में कलीसिया में उन्नति आ रही है। आप लोग गवाही ज़रूर दीजिएगा ताकि लोगों के जीवन को में आ, उसका प्रॉपर इम्पैक्ट पड़े। हालेलुया। और हो सके तो यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में भी आपकी जब भी गवाही आए, आने वाले एक महीने, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, नो वरीज, आप जब भी आए गवाही आप कमेंट ज़रूर करें, आप गवाही टेस्टिमनी ज़रूर दें। खुदा बाप आपको आशीष आई, हम दुआ करते हैं। सर्वशक्तिमान प्रभु परमेश्वर पिता, Father Lord, I thank you Lord for this opportunity you have used me Lord. I thank you Lord for this sermon. मैं धन्यवादी हूँ इस नीति वचन तेईस अध्याय के चौथे पद के लिए जिसमें से आपने मुझे इस्तेमाल किया, आपने अपने बच्चों से बातें किया, मैं धन्यवाद देता हूँ। इनका हफ्ता भर आशीषित हो, इनके उपवास और प्रार्थना सफल हो और मेरे खुदा मेरी दुआ है आपकी आशीष इनके जीवन में उतरे मेरे पिता। आर्थिक समस्याएं दूर होने पाए, पारिवारिक समस्याएं दूर होने पाए, धन का लोभ दूर होने पाए, हर एक क्षेत्र में जहां मैच्योरिटी की कमी है मैच्योरिटी आने पाए और आप पर भरोसा रखकर अपनी समझ का सहारा छोड़कर जीवन जी सके, ताकि मेरे प्रभु जो आशीष रुकी हुई हैं वो अपने जीवन में प्राप्त कर सकें। हम धन्यवादी हैं, आपने हमसे बातें किया मेरे पिता, आपने मुझे भी इस्तेमाल किए। I am really thankful to you Lord. मैं बहुत धन्यवादी हूँ आपका कि प्रभु आप मुझे इस्तेमाल करते हैं।
मैं सारी आदर महिमा आपके चरणों में रखता हूँ, धन्यवाद देता हूँ प्रभु पवित्र आत्मा परमेश्वर जी, आपने मुझे इस्तेमाल किया। आ, मैं बहुत ज़्यादा आभारी हूँ खुदा। I am grateful Lord and I thank you Lord for this blessing Lord. मैं धन्यवादी हूँ खुदा, आपने जितनों को आज़ाद किया है, जितनों के मन से मेरे प्रभु जी बंधन खुले हैं, मैं धन्यवादी हूँ उन बातों के लिए। सारी आदर महिमा आपके चरणों में रखते हैं। प्रभु यीशु मसीह जी के नाम में इन पूरे विश्वासियों को हफ्ते भर के लिए ब्लेस करते हैं और आने वाले हर एक दिन के लिए ब्लेस करते हैं। प्रभु आप सुरक्षित रखिएगा, आप ब्लेस कीजिएगा। आपने ऐसा कर दिया, धन्यवाद देते हैं। इनके परिवार से बीमारी, तकलीफ, कर्जे और समस्याएं दूर होने पाए। आपके नाम की महिमा और बड़ाई के लिए हम इस दुआ को मिलकर मांग लेते हैं। प्रभु यीशु मसीह जी के नाम में आपको हृदय से धन्यवाद देते हुए विश्वास के साथ हम आपके अधीन आकर अपने जीवन परिवार को भी आपके चरणों में समर्पित करते हुए अपना खुदा अपना उद्धारकर्ता यीशु आपको स्वीकार करते हुए प्रभु यीशु मसीह जी के नाम में इस दुआ को मांगते हैं। आमीन। Hallelujah, hallelujah. प्रभु हमारे घर का सर और मुखिया है। हमारा घर हम नहीं चलाते, हमारा घर प्रभु चलाते हैं। जब प्रभु चलाते हैं तो हम घटी कैसे हो सकती है। आइए अपने घर की जो बागडोर है, घर का जो बजट है, घर का जो है ना जितने भी चीज़ें हैं, सारे बर्डन्स खुदा बाप को दे दीजिए। खुदा बाप आपको ट्रस्ट करिए। इस महीने आप ऐसा करके देखिए, आने वाले दो महीने में आपके पास ऐसी ऐसी गवाहियाँ आएंगी, आप बोलेंगे कि रियल में हमने खुदा को देखा है, परखा है और पाया है कि परमेश्वर बहुत भले हैं। प्रभु आप लोगों को आशीष दें, हफ्ते भर आपके साथ रहें। अब हमारे परमेश्वर पिता का प्रेम, पुत्र प्रभु यीशु मसीह जी का अनुग्रह और प्रभु पवित्र आत्मा परमेश्वर जी की गहरी संगति और सहभागिता हम सभी प्रिय विश्वासियों के जीवन में प्रभु के दूसरे आगमन तक और युगानुयुग भी होती रहे। आमीन, आमीन, आमीन। प्रभु आप सबको बहुत आशीष दे। गॉड ब्लेस you all. प्रभु आपको आशीष दे, आपकी रक्षा करे। हफ्ते में एक दिन उपवास ज़रूर रखें अगर बनता है तो। पर्सनल लाइफ के लिए, फैमिली लाइफ के लिए, अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के लिए इन दिनों में आत्मिक जीवन संभाल लीजिए, बाकी सब अपने आप आ जाएगा। आत्मिक जीवन संभाल लीजिए, आत्मिक जीवन नीचे मत गिरने दीजिएगा। धन जा रहा है जाने दीजिए, कुछ नहीं होता है, आ जाएगा। आपके आत्मिक जीवन नीचे नहीं जाना चाहिए। इस पेंडेमिक में परमेश्वर ने आपको प्रिपरेशन के लिए समय दिया है, खुदा के साथ समय बिताने का समय आपको मिल गया है। आप रिश्ता बेहतर करिए खुदा बाप के साथ और आप प्रभु के साथ अधिक से अधिक समय बिताइए। और मैं हमेशा से कहता हूँ, दिन में तीन बार, भले ही आप लिमिटेड टाइम के लिए, लेकिन दिन में तीन बार दुआ और बाइबल अध्ययन ज़रूर करिए, तभी आप अपने आत्मिक जीवन को संभाल पाएंगे। नहीं तो लॉकडाउन में भी टाइम पास के लिए बहुत सारे ऑप्शन खुल चुके हैं, आप वहाँ पर टाइम पास करके, टाइम वेस्ट करके अपने समय को बर्बाद कर देंगे। बेहतर है कि आप जो कुछ भी करें, लेकिन अपना समय दिन में तीन बार खुदा बाप के साथ ज़रूर बिताएं। जैसा दानियल किया करते थे, हम भी उस फॉर्मूले को अगर कॉपी करते हैं तो हम आशीषित होते हैं, क्योंकि प्रभु का वचन कहता है इमिटेट देम, कॉपी देम, उनका अनुकरण करो जो हमसे प्रभु में पहले हैं, हमारे पहले गए हैं, उन गवाहों का जो बादल हमें घेरे हुए हैं, उनके पद चिन्हों पर चलो। वचन कहता है यदि तू नहीं जानती तो कहाँ जाना है, तो प्रभु का वचन कहता है चरवाहों के खुरों के चिन्हों पर चल।
यदि तुझे ये ना पता हो कि चरवाहा कहाँ है तो चरवाहों के खुरों के चिन्हों पर चल, तू चरवाहे तक पहुँच जाएगी। तो ये जो जितनी पत्रियाँ हैं वो क्या है, हमसे पहले जो चरवाहे थे वो उनके पदचिन्ह हैं, उनको परमेश्वर ने बताया, उनने वो लिख दिया, वही वचन हो गया। क्यों? क्योंकि वो परमेश्वर के आत्मा से प्रेरित था और उसी पर जब हम चलेंगे, फॉलो करेंगे, तो हम निश्चित रूप से परमेश्वर के उपस्थिति में प्रवेश जरूर करेंगे। ऐसे ही दानियल दिन में तीन बार दुआ करते थे, आप भी करिए, मैं आपको गारंटी ले रहा हूँ। आप अपने आत्मिक जीवन में जो अप डाउन देखते हैं ना, शेयर मार्केट की तरह, कभी ऊपर कभी नीचे, ये खत्म हो जाएगा आपकी लाइफ से। आप कभी भी प्रार्थना को, चाहे कुछ भी हो जाए, सुबह दोपहर शाम की प्रार्थना और बाइबल अध्ययन को कभी मत चूकिएगा। आप एक अध्याय ज़रूर पढ़िए और आप बाइबल कर दुआ करिए, आपका आत्मिक जीवन नीचे नहीं देखोगे आप कभी, इस बात की गारंटी है। गॉड ब्लेस you. प्रभु आप सबको आशीष दे और पाप से बचे रहिए, बुराई से बचे रहिए, नहीं तो दिन में तीन बार दुआ करके भी क्या मतलब, जब हमारे रिश्ते खराब हैं, हम लड़ते झगड़ते हैं, है ना, गलत संबंध हैं लोगों से, है ना, इधर उधर हम अजीब से गंदे रिश्ते हैं हमारे, तो ये सब फिर कुछ नहीं हो सकता। अपनी लाइफ को प्योरीफाई कीजिए। गॉड ब्लेस you. प्रभु आप सबको आशीष दे। गवाही ज़रूर दीजिएगा अगर खुदा बाप ने आपसे बात की है तो। आमीन। God bless you.